देखिए, ये केस पूरी तरीके से फेक केस है, फर्जी केस है। इस केस पे कुछ भी नहीं रखा है। आप देखेंगे कि जिस तरीके से जो भी व्यक्ति इस देश में नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ प्रश्न खड़े करता है या प्रश्न पूछता है, उसको मोदी जी या सस्पेंड करा देते हैं या फिर गिरफ्तार करा देते हैं। किसी भी प्रकार से उस व्यक्ति को जो इनसे प्रश्न पूछता है, ख़त्म करने की सारी कोशिशें करते हैं। इस देश में नरेंद्र मोदी जी एक व्यक्ति से सबसे ज़्यादा डरते हैं या उनसे नफरत करते हैं, वो है अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल जी से सबसे ज़्यादा डरते हैं और अरविंद केजरीवाल जी की राजनीति से, उनके दिल्ली मॉडल से सबसे ज़्यादा डरते हैं। आप देखेंगे उठाकर सारे केसेस तो जो भी मोदी जी के सामने सरेंडर कर देते हैं या भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं, उनको ये क्लीन चिट दे देते हैं। अगर मनीष सिसोदिया जी, संजय सिंह जी, सत्येंद्र जैन जी, अगर ये आज बीजेपी ज्वाइन कर लें, इनके सामने सरेंडर कर दें, तो इन सबको क्लीन चिट दे देंगे, जैसा कि इन्होंने अजीत पवार जी को दिया है, छगन भुजबल जी को दिया और कई सारे ऐसे केसेस आपके सामने हैं। मोटा मोटी मैं यही कहना चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी जी की राजनीति गंदी राजनीति है और अगर वो किसी को सही ईमानदारी से चुनावी तरीके से जनता का या फिर नेता को प्रत्यक्ष रूप से उनसे सामना नहीं कर पाते तो इस तरीके से षड्यंत्र का सहारा लेते हैं। ये केस पूरी तरीके से बोगस है, ये केस पूरी तरीके से फेक है। लेकिन एक दूसरी चीज़ है मैं आपको बताना चाहता हूँ, पब्लिक नॉलेज में भी है, आप सबको भी पता होगा कि केजरीवाल जी विपासना जाने वाले हैं, आप सबको पता ही होगा पहले से, और कई महीने पहले ये तय हो जाता है। तो अभी जो वकील है वो इस नोटिस को पढ़ रहे हैं और देखते हैं आगे कैसे होता है।
सर, इंडिया गठबंधन की बैठक से ठीक एक दिन पहले नोटिस, इसको आप किस तरह से देखते हैं?
आ, बिल्कुल साफ है, स्पष्ट, इसमें कुछ भी नई चीज़ें नहीं है। मोदी जी की राजनीति यही है कि जो भी उनके सामने चुनौती खड़ी कर सकता है उनको ये गलत तरीके से तोड़ने का या ख़त्म करने का प्रयास करते हैं।
सर सर पेश होंगे क्या या अभी?
आ, देखते हैं इसको। अभी सर का विपासना जाने का पहले से शेड्यूल फिक्स हुआ पड़ा है और लगभग ये महीनों पहले तय हो जाता है विपासना के लिए। आप सबको पता होगा, ये पब्लिक नॉलेज में है। अभी अब इस नोटिस को स्टडी करके जो वकील है वो देखते हैं कि फिर आगे कैसे करते हैं।